जिनका मिलना तकदीर में ही ना हो, उन्हें कितनी भी सच्ची मोहब्बत हो जाए, बिछड़ना ही है। तो हमारी खास पेशकश में हम आपके लिए लेके आए हैं Pooja Gor और Raj Singh Arora की अधूरी कहानी। स्वभाव से शांत, खुश मिजाज पूजा, वही चुलबुले मिजाज के राज। वो कहते हैं ना, ऑपोजिट अट्रैक्ट, ऐसे ही मिले इनके दिल। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सीरियल कोई आने को है के सेट पर मिले पूजा और राज। दोनों की शुरुआत ही हाय हेलो से हुई। धीरे धीरे दोनों दोस्त बने और कब इनकी दोस्ती प्यार में बदल गई ये इन्हें भी पता नहीं चला। दो हज़ार नौ से दोनों साथ थे। आए दिन सोशल मीडिया पर एक दूसरे की पिक्चर्स शेयर करते रहते थे, कभी रोमांटिक तो कभी अतरंगी पिक्चर्स। फैंस को भी इनकी जोड़ी काफी पसंद थी। कई सारे स्टार्स जहां अपना रिलेशनशिप को छुपा कर रखते हैं, वहीं पूजा और राज ने बेबाकी से अपना रिश्ता कबूला। दोनों अपने अपने करियर में बिजी होने के बावजूद हर पब्लिक अपीयरेंस में साथ नजर आते और साथ दोनों इतने अच्छे लगते कि सारे कैमरास इनकी तरफ ही रहते। कभी मूवी प्रीमियर में तो कभी एकता कपूर की दिवाली पार्टी में, जहां दोनों एक दूसरे का हाथ थामे हुए थे। पर वो कहते हैं ना, वक्त नहीं लगता वक्त बदलने में। दोनों के रिश्ते को किसी की नजर लग गई और अचानक से दोनों के ब्रेकअप की खबरें आने लगी। दोनों ने साथ सोशल मीडिया पर पिक्चर्स पोस्ट करना भी बंद कर दिया था। पर इन सारी बातों को खारिज करके पूजा ने एक न्यूज़ पोर्टल को इंटरव्यू देते हुए कहा था, हाँ, रिलेशनशिप में उतार चढ़ाव होते हैं और झगड़े होना नॉर्मल बात है। इसका ये मतलब नहीं कि हम अब साथ नहीं हैं। हमने डिसाइड किया है कि हम पिक्चर्स अपलोड नहीं करेंगे क्योंकि कोई भी चीज़ हद से ज़्यादा अच्छी नहीं होती। मैं अपने रिलेशनशिप में बहुत ऑनेस्ट हूँ और अगर कुछ गलत भी हुआ तो मैं इसके बारे में बात करने से हिचकिचाऊंगी नहीं। शादी का कोई प्लान नहीं है। मैं अभी यंग हूँ और मुझे काम पर फोकस करना है। वहीं राज ने भी टेली चक्कर को इंटरव्यू में कहा था, सब बकवास है, we are deeply in love. मैं अपनी पर्सनल लाइफ को पर्सनल ही रखना चाहता हूँ, पर हाँ, मैं और पूजा कपल है। उसके बाद राज सिंह जहां एक्टिंग से ब्रेक लेकर यू एस ए शिफ्ट हुए थे, तब भी दोनों लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में साथ थे। पूजा राज के साथ टाइम स्पेंड करने यू एस ए भी गई थी। छब्बीस सितंबर दो हज़ार उन्नीस को पूजा ने बड़े ही अनोखे अंदाज में राज को इंस्टाग्राम पर विश किया था। पूजा ने लिखा था, happy birthday Raj A K A Google Baba, जिसके रिप्लाई में राज ने लिखा, hey Google, what is this that Pooja is wishing.
और अब राज और पूजा की लव स्टोरी का हुआ दी एंड। जी हाँ, पूजा ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर एक पोस्ट शेयर किया और लिखा, साल ट्वेंटी ट्वेंटी काफी बदलावों भरा रहा। ये कुछ अच्छा तो कुछ खराब था। मेरे और राज के रिलेशनशिप को लेकर पिछले कुछ महीनों से लगातार कई सारी अफवाहें सुनने को मिल रही थी। कठिन डिसीजंस को समझने में अक्सर कुछ समय लगता है, इसलिए ऐसे डिसीजंस के बारे में बात करने से पहले मैं कुछ समय लेना चाहती थी। राज और मैंने अलग होने का निर्णय लिया है। भले ही जिंदगी हमें किसी भी मोड़ पर ले जाए, लेकिन जो प्यार और रिस्पेक्ट हमारे दिल में एक दूसरे के प्रति है वो हमेशा बना रहेगा। मैं हमेशा राज के लिए अच्छा ही सोचूंगी, क्योंकि उसका मेरी लाइफ पर गहरा प्रभाव है। मैं हमेशा उसकी आभारी रहूंगी। हम हमेशा एक दूसरे के अच्छे दोस्त बने रहेंगे और ये बात कभी नहीं बदलने वाली है। ये सब कहने के लिए मुझे काफी समय और हिम्मत दोनों लगे हैं और अभी के लिए मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगी, हमारी प्राइवेसी को समझने और रिस्पेक्ट करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। अब दोनों के बीच में असल में क्या हुआ ये तो वो ही जाने। बस हम इतना जानते हैं कि दोनों के फैंस उनके अलग होने से काफी निराश है। आपका क्या कहना है इस पर बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। और टेलीविजन की सारी ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहे telly masala.